वीडियो दिखने के लिए सब्सक्राइब करें जनसत्ता.com, बेल आइकन दबा कर पाएं लेटिस्ट नोडिफिकेशन्स नमस्कार, स्वागत है आपका जनसत्ता में मैं मेघाम वरुन धवर और श्रदा कपूर की स्ट्रीट डांसर और कंगना की पंगा ने बड़े परदे पर एंट्री मार ली है दोनों ही फिल्मों को लेकर क्रिटिक्स की अलग लग रहा है ऐसे में हम लेकर आएं इन दोनों फिल्मों का रिव्यू तो देखे ये पूरी रिपोर्ट और खुद फैसला कर लिजे कि आपको कौन से फिल्म देखने जानी चाहिए शुरुआत करते हैं स्ट्रीट डांसर से अगर आप उन लोगों में से हैं जिन्हें डांस रियालिटी शो काफी पसंद है डांस का काफी जादा शौक है तो ये फिल्म आपके लिए ही बनी है रेमो डिसूजा को जानते हैं पहले ABCD लेकर आये थे और बाद में ABCD2 दोनों ही फिल्मों का बिजनेस काफी अच्छा रहा था और इनहीं दोनों फिल्मों के तीसरी कड़ी है स्ट्रीट डांसर सबसे पहले बात करते हैं फिल्म की कास्टिंग की फिल्म में लीड आक्टर्स हैं वरुन्धावन, श्रधा कपूर और नोरा फटेही फिल्म में डांसर बने धर्मेश भी हैं इनके अलावा पुनीत पाथक, सल्मान यूसूफ खान और रागव जुवाल ने भी अपने-अपने किरदार को बहतरी धंसने भाया है प्रभुदेवा इस फिल्म में रेस्टुरेंट परफॉर्मर बने हैं जो एक सर्प्राइस पाकेज की तरह हैं फिल्म में अपार शक्ति खुराना भी साइड रोल में हैं फिल्म की पूरी शूटिंग लंदन में हुई जिसमें वरुनधावन और श्रद्धा कपूर को अलग-अलग टीम का लीडर दिखाया गया है पहला एनराई का ग्रूप है जिसके लीडर सहेज यानी वरुनधावन है दूसरा ग्रूप है पाकिस्तानियों का जिसकी लीडर इनायत यानी श्रद्धा कपूर बनी है दोनों ग्रूप हमेशा लड़ते रहते हैं और डांस की लड़ाई में एक दूसरे को अपमानित करने का मौका कभी नहीं चुकते फिल्म में नोरा फतेही एक दूसरे ग्रूप की लीडर बनी है जो बाद में वरुनधावन की ग्रूप को जोईन कर लेती है नोरा फतेही ने पूरे फिल्म में अपने dance moves से सबका दिल जीत लिया है आपको फिल्म में शांदार dance moves देखने को मिलेंगे तो ये थी street dancer की कहानी जिसके story में दो टीम एक dance title को जीतने के लिए आमने सामने दिखाए गई है इसके साथ है एक emotional background story चुकि फिल्म dance पर बेज़ है तो हर पांच मिनट में dance के scene है इस street dancer के album में मुकाबला, illegal weapon 2.0, गर्मी, दुआ करो और लगदी लहौर दी जैसे गाने शामिल है जन सब्ता इस film को 5 में से 3 star rating दे रहा है अगर आप dance के दिवाने हैं तो ये film देखने जा सकते हैं अब रुख कर लेते हैं पंगा मूवी के तरब शादी और माँ बनने के बाद अपने passion पर focus करने की कोशिश करने वाली महिलाएं एक ऐसा मुद्दा है जिससे बॉलिवुड ने विस्तार से जानने की कभी जहमत नहीं उठाई पंगा फिल्म के हिरोईन कंगना जया नाम की एक पूर्व कबड़ी खिलाडी के करदार में है जिसका जीवन रोज मर्रा के कामकाज में ही उलच कर रह गया है कंगना ने इस फिल्म के कैरेक्टर को बखू भी निभाया वो अपने पिछले जिन्दिगी को दोबारा जीने और अपने सपने को पाने के लिए सबसे पंगा लेती हैं जससे गिल कंगना के पती बने हैं रिचा चड़ा उनकी दोस और नीना गुपता उनकी मा फिल्म का एक डाइलोग काफी प्रभावित करता है जिसमें जया अपने पती से बोलती है जब मैं आपके बारे में सोचती हूँ तो मुझे बहुत खुशी होती है जब मैं आदी यानि अपने बेटे के बारे में भी सोचती हूँ तो भी मुझे बहुत खुशी होती है लेकिन जब मैं खुद के बारे में सोचती हूँ तो मैं इतना खुश नहीं होती फिल्म की कहानी शांदार है जो आपको मोटिवेट करने के साथ साथ इमोशनल भी करती है जया का किरदार निभाराई कंगना ने इस फिल्म के जरीए एक बार फिर अपने अभिने का लोहा मनवाया है फिल्म में कबड़ी के लिए जया की दिवानी तब परवान चरती है जब वो अपने बेटे के कहने पर 32 साल की उम्र में दोबारा कबड़ी खेलने के लिए उतरती है हाला कि नेशनल टीम में वापसी करना उनके लिए इतना असान नहीं होता क्योंकि अब वा मा और पक्नी के रूप में घरेलू जिम्मेदारिया भी संभाद रही होती है फिल्म में करना के अलावा बाकी किरदारों ने भी अपना अपना रोल शांदार तरीके से निभाया है चाहे वह जसी गिलद्वारा निभाया गया एक सपोर्टिंग हस्बेन का किरदार हो या रिचा चड़ा का एक मुफट दोस्त का रोल यग्यभशीन जया के बेटे बने हैं नीना गुपता ने भी काफी अच्छी आक्टिंग की है इस फिल्म के गाने पंगा का टाइटल ट्रैक दिल ने कहा जुगनू, बिब्बी सॉंग और वही है रास्ते भी काफी अच्छे हैं जनसत्ता इस फिल्म को 3 स्टार रेटिंग दे रहा है अगर आप भी अपनी मा की महनत, जजबे और समर्पन के कायल हैं तो उन्हें ये फिल्म दिखा कर शांदार तौफा दे सकते हैं अब आपके सामने हैं दोनों फिल्मों के शॉट रिव्यू, शुरुवाती कहानी, आक्टिंग वर रिव्यू रेटिंग हमने आपको बता दी है आप इन दोनों में से कौन से फिल्म देखना पसंद करेंगे हमें बताएं कमेंट बॉक्स में आप दोनों फिल्में भी देख सकते हैं और उनकी प्रायोरिटी भी तै कर सकते हैं बॉलिवूड की दुनिया में तमाम घटनाएं होते रती हैं इसके अलावा मूवी के रिव्यूज और सीरियल्स आदी के डिटेल्स के लिए जिने करीब से जाना चाहते हैं तो जुड़ जाए जनसत्ता के साथ और हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लिजिए